हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की क्लास में आपका स्वागत है। आप इस वीडियो में जानने वाले हैं कि मलेरिया कैसे होता है और मलेरिया की जांच कैसे की जाती है। जब भी कोई बीमार होता है तो वो डॉक्टर से दवाई लेता है। डॉक्टर रोगी की जांच करने के बाद उसे दवाई देते हैं। चलो जानते हैं मलेरिया होने पर कैसे जांच की जाती है और मलेरिया होता कैसे है। बच्चों, आप फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास का पेज नंबर 67 ओपन करें और इस वीडियो के साथ साथ इस टॉपिक को अपनी बुक पर भी देखें। इस चैप्टर का नाम है A Treat for Mosquitoes-मच्छरों की दावत। Blood test. Rajat is back at school today. He had been absent for many days. How are you now? Asked Aarti. आज रजत बहुत दिनों के बाद स्कूल आया है। वो कई दिनों से गैर हाजिर था। आरती ने पूछा, अब तुम कैसे हो? I am all right, Rajat replied softly. ठीक हूँ, रजत ने धीरे से जवाब दिया। Jaskirat, you must have played a lot while you were at home. Jaskirat, घर पर तो खूब खेलते होंगे। Rajat, who wants to play when you have fever? Rajat कुछ चिढ़कर बोला, बुखार में खेलने का दिल ही नहीं करता। On top of it I had to take a bitter medicine. ऊपर से कड़वी दवाई भी खानी पड़ी। I even had a blood test. और खून टेस्ट भी करवाना पड़ा। बच्चों, क्या आप बता सकते हैं खून का टेस्ट क्यों करवाया जाता है? नहीं पता? चलो मैं बताता हूँ। पेशेंट या रोगी के शरीर में क्या-क्या बीमारी है वो जानने के लिए, और बीमारी किस कमी की वजह से है ये भी ब्लड टेस्ट या खून की जांच से पता चल जाता है। ये तो आपको पता ही है कि शरीर से खून कैसे निकाला जाता है। हाँ, सुई लगाकर सिरिंज से। Jaskirat, a blood test, why it must have been very painful. Jaskirat ने बोला, खून टेस्ट वो क्यों, बहुत दर्द हुआ होगा। Rajat, actually when the needle pricked my finger it felt like an ant bite. Rajat, नहीं, जब सुई चुभी तो लगा जैसे चींटी ने काटा हो। They took two three drops of blood and sent it for testing. That's how we came to know that I had malaria. दो तीन बूंद खून लेकर टेस्ट करने से पता चला कि मुझे मलेरिया है। Nancy, what you get malaria when a mosquito bites you?
नैन्सी, मलेरिया तो मच्छर के काटने से होता है। Rajat, yes, what we find out by the blood test. Rajat, हाँ, पर पता तो खून की जांच से ही चलता है। Jaskreet, there are a lot of mosquitoes in my house these days, but I did not get malaria. Jaskreet, मेरे घर में तो आजकल बहुत मच्छर हैं, पर मुझे तो मलेरिया नहीं हुआ। Nancy, who says that every mosquito bite causes malaria? Nancy, अरे भाई, मलेरिया हर मच्छर के काटने से थोड़े ही होता है। Malaria spreads only by the disease carrying mosquitoes. Malaria तो बीमारी वाले मच्छर से ही होता है। Aarti, all mosquitoes look the same to me. Aarti, मुझे तो सारे मच्छर एक ही जैसे लगते हैं। Rajat, there must be some difference. Rajat, कुछ उनमें भिन्नता होती है। बच्चों, इस पिक्चर को देखें, यहाँ पे क्या किया जा रहा है? Taking the blood on the glass slide for test. Malaria की जांच के लिए कांच की स्लाइड पर खून की बूंदें ली जा रही हैं। Malaria spreads through female mosquitoes. Malaria मादा मच्छर से फैलता है, जिसे एनाफिलीज कहते हैं। इस दूसरे चित्र को देखें। Doctor Mariam looking at the blood slide under the microscope. Doctor Mariam slide को माइक्रोस्कोप यानी सूक्ष्मदर्शी से देखते हुए। This microscope makes things look thousand times bigger. इस माइक्रोस्कोप से एक चीज हजार गुना बड़ी दिखती है। The details inside the blood can be seen clearly. इसीलिए खून के अंदर की बारीकियां साफ दिखाई पड़ती हैं। There are some microscopes which makes things look even more bigger than this one. कई माइक्रोस्कोप से तो इससे भी ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है। तो बच्चों, आपने जाना कि खून की स्लाइड को माइक्रोस्कोप से टेस्ट किया जाता है और माइक्रोस्कोप से कई गुना ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है। Nancy, did they take the blood from the place where the mosquito had bitten you? Nancy, क्या उसी जगह से खून लिया था जहां मच्छर ने काटा था? Rajat, of course not. How do I know when and where the mosquito bit me? Rajat, नहीं भाई, मच्छर ने कब और कहाँ काटा यह तो मुझे भी नहीं पता। Nancy, but how could they find out that you had malaria by your blood test?
नैन्सी, पर उन्हें खून से कैसे पता चल गया कि तुम्हें मलेरिया है? Do you think they could see something in the blood? खून में क्या दिखा होगा, उसमें क्या होगा जिससे मलेरिया का पता चल पाया? तो बच्चों, ब्लड को माइक्रोस्कोप से देखने पर मलेरिया का पता चलता है। आपने जाना कि मादा मच्छर के काटने से मलेरिया होता है, सभी मच्छरों के काटने से मलेरिया नहीं होता और खून की जांच से मलेरिया का पता चलता है। आप इन जानकारियों को अपनी कॉपी पर नोट करना। इससे आगे की जानकारी आपको अगली वीडियो में दी जाएगी। Have a nice day.